Students, Drishya Success Academy online classes में एक बार पुनः आपका स्वागत है। मैं Vishal Sir एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि मैंने कल आपको OneWordsubstitution का एक वीडियो दिया था, आज OneWordsubstitution का दूसरा पार्ट मैं दूसरा वीडियो आपके लिए लेकर आया हूं। जैसा आपको कल मेरा पहला वीडियो पसंद आया था, मुझे पूर्ण आशा है आपको मेरा दूसरा वीडियो भी ये पसंद आएगा। और ये सभी बे क्वेश्चंस हैं जो कि पिछली परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं OneWordsubstitution से कनेक्टेड। और इसके बाद मैं आपको OneWordsubstitution के दो से तीन वीडियोस और दूंगा जो कि बेमहत्वपूर्ण OneWordsubstitution हो सकते हैं, जो कि आगामी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। ठीक है ना? तो जल्दी से वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कर दीजिए। और यदि अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो देखिए OneWordsubstitution part 2, पहला देखिए, a repetition of a speech sound in a sequence of word. A repetition of a speech sound in a sequence of words, यानी कि एक वाक्य जिसमें जो शब्द है उसकी रिपीटेशन बार-बार हो तो उसको हम क्या कहेंगे? तो साहब उसको कहते हैं एलिट्रेशन। ये कल के वीडियो में भी आया था, आज भी है। एलिट्रेशन यानी कि अनुप्रास, अनुप्रास अलंकार। और हम जब जानते हैं अनुप्रास अलंकार में जब शब्द की पुनरावृत्ति होती है किसी शब्द की बार-बार तो उसको अनुप्रास अलंकार कहा जाता है। और ये क्वेश्चन आपका टीजीटी 2005 में पूछा गया। दूसरा देखिए, एन अनप्रिंसिपल पॉपुलर लीडर, एक गैर सैद्धांतिक प्रसिद्ध नेता जो है उसको हम क्या कहेंगे? तो उसको हम कहेंगे साहब डेमेगोग। क्या कहेंगे साहब? डेमेगोग कहा जाता है। और ये क्वेश्चन आपका टीजीटी 2009 में पूछा गया। Third number, a place for wild animals and birds, एक ऐसा स्थान जहां वाइल्ड एनिमल्स यानी कि जंगली जानवर और चिड़ियां रखी जाती हैं, ऐसे स्थान को क्या कहा जाता है साहब? तो ऐसे स्थान को कहा जाता है मीनेगरी। क्या कहा जाता है साहब? मैनेगरी कहा जाता है। और मैनेगरी का तात्पर्य आपका होता है पशु पक्षी संग्रह। इसको हिंदी में क्या कहते हैं हम? पशु पक्षी संग्रह, या हम कह सकते हैं वन्य पशु समूह। ठीक है ना। फोर्थ नंबर पर आता है आपका, और ये क्वेश्चन आपका जो थर्ड है वो आया है टी पीजीटी 2009 में। काय में आया? पीजीटी 2009 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं हम। Four number, too much official formality. Too much official formality यानी कि कोई भी जब ऑफिशियल फॉर्मेलिटी जब अधिक हो जाए, अत्याधिक हो जाए, तो उसको हम क्या कहेंगे? तो उसको हम कहेंगे रेड टेपिज्म। और अगर इसको हिंदी में हम कहना चाहें तो हम इसको कहेंगे दफ्तरशाही या लाल फीताशाही। यानी कि कोई भी कार्य सरकारी नियम, और सरकारी नियम जब बहुत ज़्यादा भारी हो जाएं, जिनको झेलना मुश्किल पड़ जाए, तब उसको हम रेड टेपिज्म कहते हैं, too much official formality. Next fifth number, a speech made without preparation. एक ऐसी स्पीच जो कि बिना तैयारी करके बोली जाए, ऐसी स्पीच को क्या कहा जाता है साहब? तो ऐसी स्पीच को कहा जाता है एक्सटेम्पर। क्या कहा जाता है? एक्सटेम्पर कहा जाता है साहब। और ये क्वेश्चन टीजीटी 2004 में पूछा गया है और इससे ऊपर वाला क्वेश्चन भी टीजीटी 2004 में पूछा गया। Next one is six number, the young one of a cat is. जो बिल्ली होती है उसके बच्चे को क्या कहा जाता है साहब? तो उसको बच्चे को कहा जाता है kitten, K I double T E N, kitten. और ये क्वेश्चन आपका पीजीटी 2013 में पूछा गया है। Now the next one is a person who hates the institution of marriage is called. एक ऐसा व्यक्ति जो कि विवाह से घृणा करे, विवाह की प्रचलित प्रणाली से, विवाह की जो प्रणाली है, वैवाहिक जीवन जो है, उसकी प्रणाली से घृणा करे, ऐसे व्यक्ति को साहब क्या कहा जाता है? तो ऐसे व्यक्ति को कहा जाता है मिसोगैमिस्ट। क्या कहा जाता है? मिसोगैम, मिसोगैमिस्ट कहा जाता है। और मिसोगैमिस्ट को हिंदी में कहा जाता है विवाह द्वेषी, यानी कि विवाह का विरोधी। ठीक, और ये क्वेश्चन आपका पीजीटी 2009 में से लिया गया है, 9 में पूछा गया है। चलिए साहब नेक्स्ट आता है आपका 8 number, the specific word for the cry of pigeons is. यानी कि कबूतर की आवाज़ के लिए अगर आपसे एक एक निश्चित शब्द पूछा जाए तो आप क्या कहेंगे साहब? तो कबूतर की आवाज़ के लिए जो निश्चित शब्द होता है उसको हम कहते हैं कू। क्या कहते हैं साहब? कू। और ये क्वेश्चन आपका पीजीटी 2010 में पूछा गया है। Next one is one who eats anything is called. कोई ऐसा व्यक्ति या जानवर जो कि कुछ भी खा ले, जो मिल जाए वो खा ले, तो साहब उसको हम कहते हैं ओमनीवोरस। माशा, मांस खा ले, सब्जी खा ले, किसी का खून पी जाए, जो हो वो खा जाए, तो उसको हम क्या कहेंगे साहब? उसको हम कहेंगे ओमनीवोरस। और ओमनीवोरस को हम हिंदी में कहते हैं सर्वग्राही या सर्वभक्षी। क्या कहते हैं साहब? सर्वग्राही या सर्वभक्षी कहते हैं। Now the next one is 10 number, the young one of swan is. जो स्वान पक्षी होता है हमारा, उसके बच्चे को क्या कहते हैं, यानी हंस के बच्चे को क्या कहा जाता है साहब? हंस के बच्चे को कहा जाता है सिग्नेट। क्या कहा जाता है साहब? सिग्नेट कहा जाता है। सिग्नेट का मतलब होता है हंस शावक। और ये क्वेश्चन पीजीटी 2010 का टेन में पूछा गया है, वहीं से ये क्वेश्चन लिया गया। और इससे पहले वाला one who eats anything is called, ये क्वेश्चन टीजी पीजीटी 2009 से पूछ लिया गया है। 11 number, an imaginary name assumed by an author for disguised is called. एक काल्पनिक नाम जो कि लेखक अपनी लेखनी करने के लिए, अपना वास्तविक नाम छिपाने के लिए यूज करता है, उसको क्या कहा जाता है साहब? तो उसको कहा जाता है स्यूडोनिम। क्या कहा जाता है साहब? स्यूडोनिम कहा जाता है। स्यूडोनिम को अगर हिंदी में हम कहना चाहें तो हम उपनाम या झूठा नाम कहते हैं। जैसे कि ढेर सारे राइटर ऐसे हैं, हिंदी हो इंग्लिश हो, जो कि स्यूडोनिम से लिखे, जिन्होंने अपनी लेखनी की। जैसे कि इंग्लिश में विलियम सिडनी पोर्टर, और जिन्होंने लिखा ओ हेनरी के नाम से, धनपत राय श्रीवास्तव हिंदी में जिन्होंने लिखा प्रेमचंद नाम से, तो ये इनके स्यूडोनिम कहलाएंगे साहब। ठीक है साहब। नेक्स्ट वन इज, और ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है जो स्यूडोनिम वाला है, ये क्वेश्चन पीजीटी 2009 में। Now the next one is 12 number, a place for keeping bees. एक ऐसा स्थान जहां मधुमक्खियां रखी जाती हैं, ऐसा स्थान जहां मधुमक्खियां रखी जाती हैं, ऐसे स्थान को क्या कहा जाता है साहब? तो ऐसे स्थान को एपियरी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एपियरी। और अगर हम हिंदी में कहें तो हम कहते हैं मधुमक्खशाला। क्या कहते हैं साहब? मधुमक्खशाला। और एपियरी कहा जाता है इंग्लिश में, a place for keeping bees. और ये क्वेश्चन आपका आया है 2000 टीजीटी 2004 में। Next 30 number, a person who lives by himself is. एक ऐसा व्यक्ति जो कि एकांतवास को पसंद करता हो, ऐसे व्यक्ति को कहा क्या कहा जाता है हिंदी में? तो इसको कहने के लिए हम एकांती कह सकते हैं, बैरागी कह सकते हैं, एकांतवासी कह सकते हैं, और इंग्लिश में कहते हैं रेक्ल्यूस। क्या कहते हैं साहब? ऐसे व्यक्ति को क्या कहेंगे साहब? रेक्ल्यूस कहेंगे। ऐसा व्यक्ति जो कि एकांतवासी हो, जो कि अपने आप में रहना चाहे, अकेला रहना चाहे, तो एकांतवासी। एक कहावत हिंदी की बहुत अच्छी है इसके ऊपर, मुझे अभी याद नहीं आ रही, जब आएगी तो मैं आपको बताऊंगा। 40 number is to which can not be change is. एक ऐसी चीज़ जो, जो कि परिवर्तित नहीं हो सकती, और ये टीजीटी 2010 का क्वेश्चन है भाई ऊपर वाला। नेक्स्ट है that which can not be change is. ऐसी कोई भी चीज़ जो कि परिवर्तित नहीं हो सकती उसको हम क्या कहेंगे? तो साहब इसको, इसको कहेंगे हम इरेवोकेबल। क्या कहेंगे साहब? इरेवोकेबल। यानी कि अगर हिंदी कहें हम इरेवोकेबल की तो अचल या अटल, जो अपनी जगह स्थिर है, जो कि परिवर्तित नहीं हो सकती। नेक्स्ट आपका 50 number, that which stays for a long time is.
ऐसी कोई भी चीज़ जो कि लंबे समय तक रहती है, ऐसे ऐसी चीज़ को क्या कहते हैं साहब? तो ऐसी चीज़ को हम कहते हैं ड्यूरेबल। कोई भी हम चीज़ खरीदने जाते हैं मार्केट से तो हम कहते हैं साहब चलेगी कुछ दिन, ड्यूरेबिलिटी है इसकी, कुछ ड्यूरेबल है, तो इसको हम कहते हैं ड्यूरेबल। और ये आपका पीजीटी 2005 का क्वेश्चन है। Next sixty number, one who knows two language, ऐसा व्यक्ति जो कि दो भाषाओं को जानता हो। हम सब, आज मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, मैं भी दो भाषाओं को जानता हूँ, और आप चूंकि इंग्लिश पढ़ रहे हैं तो आप भी दो भाषाओं को जानते हैं, तो कम से कम दो भाषाओं को जानने वाला व्यक्ति कहलाता है, उन्होंने कहा लिंग्विस्ट। क्या कहलाता है साहब? लिंग्विस्ट कहलाता है ऐसा व्यक्ति जो कि दो भाषाओं को जानता हो, ठीक है ना साहब। और ये क्वेश्चन आपका टीजीटी 2003 का है। Now the next one is, what is the meaning of plagiarism. Plagiarism शब्द का अर्थ क्या होता है? प्लेगिरिज्म शब्द जो है उसका अर्थ क्या होता है? तो साहब प्लेगिरिज्म शब्द का अर्थ होता है लिटरेरी थेफ्ट, यानी कि साहित्यिक चोरी। प्लेगरिज्म एक फ्रेज है जिसका अर्थ होता है साहित्यिक चोरी, लिटरेरी थेफ्ट। और इस टर्म का यूज जो है वो अगर अंग्रेजी साहित्य की बात करें तो सबसे पहले हुआ विलियम शेक्सपियर के ऊपर, जिनको कहा गया साहित्यिक चोर। क्या कहा गया? साहित्यिक चोर कहा गया, प्लेगरिस्ट कहा गया। तो प्लेगरिज्म यानी कि लिटरेरी थेफ्ट। और ये क्वेश्चन आपका है टीजीटी 2013 का। Now next one 18, an office with good salary but no work. एक ऐसा ऑफिस जहां सैलरी तो बहुत अच्छी हो लेकिन कोई काम ना हो। एक ऐसा ऑफिस जहां सैलरी बहुत अच्छी हो लेकिन कोई कार्य ना हो, ऐसे को क्या कहते हैं साहब? तो इसको हम कहेंगे सैनिक्योर। क्या कहेंगे साहब? सैनिक्योर कहेंगे। और सैनिक्योर का हिंदी अर्थ अगर हम कहें तो हम इसको कह सकते हैं आराम की नौकरी। क्या कह सकते हैं साहब? आराम की नौकरी। और ये क्वेश्चन आपका आया है सैनिक्योर वाला, ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है पीजीटी 2005 में। Now the next one is a supporter of the cause of women. एक ऐसा इंसान जो कि महिलाओं के हक में बात करता हो, ठीक, महिलाओं का पक्षधारी हो, ऐसे व्यक्ति को क्या कहा जाता है? चाहे वो स्त्री या ये हो या पुरुष, जो कि महिलाओं की हक की बात करता है तो उसको कहा जाता है फेमिनिस्ट। क्या कहा जाता है साहब? फेमिनिस्ट कहा जाता है। फेमिनिस्ट का हिंदी अर्थ होता है नारी अधिकारवादी। क्या होता है साहब? नारी अधिकारवादी या महिलावादी। और ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है पीजीटी 2005 में।
Next one twenty number, a room for the display of works of art. एक ऐसा स्थान जो कि आर्ट के वर्क को डिस्प्ले करने में यूज किया जाता है, ऐसे स्थान को कहा जाता है साहब गैलरी। क्या कहा जाता है साहब ऐसे स्थान को? गैलरी कहा जाता है, जहां वर्क्स ऑफ आर्ट का डिस्प्ले किया जाता है, ऐसे स्थान को गैलरी कहा जाता है। और ये क्वेश्चन पीजीटी 2005 में पूछा गया है। Now 21, what is the meaning of the word avant garde? Avant garde शब्द जो है, अवांट गार्ड, उसका अर्थ क्या होता है साहब? अवांट गार्ड का अर्थ अगर हम कहें तो हम कहते हैं new writing that is innovative, यानी कि ऐसी कोई भी लेखनी जो कि नया इनोवेट करे, कुछ नया दे, इसी को हम कहते हैं साहब new writing that is innovative. और इसको हम इंग्लिश में कहते हैं एवांट गार्ड। और इंग-, और इंग्लिश में दूसरा इसको अगर हम, अ, वन, यहाँ जैसे हम वन वर्ड SUBTITUTION पढ़ रहे हैं तो मैंने कल भी बताया था, कभी-कभी सेंटेंस के लिए मैक्सिमम शब्द एक पूछा जाता है, लेकिन कभी-कभी एक शब्द के लिए पूरा सेंटेंस पूछा जाता है। तो एवांट गार्ड को प्र-, अगर डिफाइन करें तो हम कह सकते हैं new writing that is innovative. Now the next one is 22, the specific study, the specific study of the development of language is known as, यानी कि किसी भी भाषा का एक, किसी भी भाषा के डेवलपमेंट का पूर्ण अध्ययन जो है या एक सिस्टमेटिक अध्ययन जो है, भाषा विकास का वैज्ञानिक अध्ययन जो है, वो हमारा अगर हम कहें हिंदी में तो कहलाता है भाषा विज्ञान, भाषा शास्त्र या शब्द शास्त्र। और अगर इसको इंग्लिश में एक वर्ड में कहना चाहें तो हम कहेंगे फिलोलॉजी। क्या कहेंगे साहब? फिलोलॉजी। और ये पीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था। Now the next one is a lunatic is confined to, a lunatic is confined to, यानी कि एक विक्षिप्त व्यक्ति को कहाँ भेजा जाता है, कहाँ बंद, बंद किया जाता है साहब? तो एक विक्षिप्त व्यक्ति, विक्षिप्त व्यक्ति का मतलब होता है जिसका मस्तिष्क कार्य ना करता हो कायदे से, तो ऐसे व्यक्ति को भेजा जाता है एन एसाइलम। एसाइलम में, एसाइलम का अर्थ होता है पागल खाना। क्या मतलब होता है? पागल खाना। What is एल्यूजन? एक शब्द सेंटेंस उसके लिए आपको बताना है। एल्यूजन शब्द का अर्थ क्या होता है? तो एल्यूजन शब्द का अर्थ होता है एन इनडायरेक्ट और passing reference to an event, person, place और आर्टिस्टिक वर्क। ठीक है ना साहब? यानी कि अगर इसको कहें तो एक इनडायरेक्ट या पासिंग रेफरेंस किसी इवेंट का, किसी व्यक्ति का, किसी स्थान का या किसी आर्टिस्टिक वर्क का, इसी को हम कह सकते हैं allusion. Now the next one is 25 number, a turn coat is. एक शब्द है टर्न कोट। टर्न कोट का मतलब क्या होता है? टर्न कोट का मतलब होता है a man who changes his opinions, यानी कि एक ऐसा व्यक्ति जो बार-बार अपनी सोच को परिवर्तित करता है, ठीक, एक, एक सोच पर अडिग नहीं रह पाता, तो ऐसे व्यक्ति को हम कहते हैं टर्न कोट। और ये क्वेश्चन आपका पीजीटी 2004 में पूछा गया है। Now the next one is 26, the part of a government which is concerned with making of rules, यानी कि सरकार का वह हिस्सा जो कि रूल्स बनाने के लिए होता है, नियम बनाने के लिए होता है, तो उसको हम क्या कहते हैं साहब? तो उसको हम कहते हैं लेजिस्लेटर। क्या कहते हैं साहब? लेजिस्लेटर। और ये क्वेश्चन आपका पीजीटी 2004 का पूछा गया है। और लेजिस्लेटर का मतलब होता है कानून बनाने वाली सभा। इसीलिए हम बात करते हैं, जैसे हमारे एमएलए होते हैं, member of legislative assembly, MLC होते हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल, जिनका काम होता है कानून बनाना। Now the next one is 27, the specific word for the loud noise made by elephant is. आपको उस शब्द को व्यक्त करना है, सटीक शब्द को, जो कि हाथी के चिंगाड़ने की आवाज़ को व्यक्त करता हो, हाथी के चिल्लाने की आवाज़ को व्यक्त करता हो। तो साहब हाथी के चिल्लाने की आवाज़ को अंग्रेजी में कहते हैं ट्रम्पेट। क्या कहते हैं? ट्रम्पेट, यानी कि चिंगाड़ना। और ये क्वेश्चन आपका पीजीटी 2013 में पूछा गया है, पीजीटी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर, ठीक है ना साहब। 28 number, putting off for tomorrow what can be done today is the surest way to failure. यानी कि जो आप आज कर सकते हैं, यदि बार-बार आपकी ये आदत पड़ जाए कि उस कार्य को आप कर कल पर डालते हैं, तो ये एक निश्चित तरीका है असफल होने का। इस पूरी प्रोसेस को हम क्या कहेंगे साहब? तो इस पूरी प्रोसेस को कहा जाता है एक शब्द में प्रोक्रेस्टिनेशन। क्या कहा जाता है साहब? प्रोक्रेस्टिनेशन, ठीक है ना साहब, प्रोक्रेस्टिनेशन, सॉरी प्रोक्रेस्टिनेशन कहा जाता है इस पूरी प्रोसेस को कि वह बंदा जो कि बार-बार अपना आज का कार्य कल पर छोड़ता है, तो इसका अर्थ सीधा-सीधा होता है कि भैया आप असफलता की ओर बढ़ रहे हैं। और ऐसी स्थिति को हम इंग्लिश में कहते हैं प्रोक्रेस्टिनेशन और हिंदी में कहते हैं साहब स्थगन या टाल मटोल करना। और जो व्यक्ति टाल मटोल करता है किसी काम के लिए, उसकी सफलता बहुत दूर रहती है। Now the next one is 29, alma mater is the place where पर एक एल्मा मेटर एक फ्रेज यूज़ किया जाता है। ये फ्रेज किस के लिए होता है, किस चीज़ के लिए होता है साहब? तो इसका प्रयोग होता है स्टडीड, यानी कि अध्ययन के लिए। काय के लिए होता है साहब? स्टडी, अध्ययन के लिए होता है। पहले इससे पहले वाला मैं बता दूं, ये क्वेश्चन पीजीटी 2004 का पूछा गया था। और अब मैं एल्मा मीटर की जो बात कर रहा हूँ, एल्मा मीटर का तात्पर्य होता है जहाँ प्रथम शिक्षा ग्रहण की गई हो वह स्थान, जहाँ प्रथम शिक्षा ग्रहण की गई हो वह स्थान। तो शिक्षा की बात आई तो एल्मा मीटर का संबंध कैसे है? स्टडीज से है साहब, स्टडी से है, अध्ययन से है। तो और ये क्वेश्चन आपका आया है पीजीटी 2013 में। Now the next one is 30 number, epiphany means. फिर से देखिए, एक शब्द है, आपको वाक्यांश बताना है। एपी, एपीफेनी का मतलब क्या होता है? तो भैया एपीफेनी का मतलब होता है, एपीफेनी का मतलब होता है manifestation of God's presence, manifestation of God presence, यानी कि प्रभु प्रकाश, यानी कि जहां ऐसा लगे कि यहाँ ईश्वर की उपस्थिति है, ईश्वर के प्रकाश की उपस्थिति है, तो उस स्थान को हम का-, क्या कहते हैं? एपिफेनी कहते हैं। और ये क्वेश्चन आपका टीजीटी 2013 पे पूछा गया था। Now the next one is to use another person's thoughts writing as one's own is called, यानी किसी व्यक्ति, किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा व्यक्त किए गए विचार, लेखनी को अपना बताकर प्रदर्शित करना, इसको हम क्या कहेंगे साहब? इसको हम कहेंगे प्लेगियरिज्म। क्या कहेंगे साहब? प्लेगियरिज्म कहते हैं इसको। और प्लेगियरिज्म का अर्थ मैंने आपको बताया है साहित्यिक चोरी। तो आपको पता है अभी पहले भी आया था और ये फिर से रिपीट हुआ है टीजीटी 2010 में। काय में हुआ था टीजीटी 2010 में ये दोबारा से रिपीट हुआ। 32 number, a person who believes that the world can be made better by human effort is known as. एक ऐसा व्यक्ति जो कि ये भरोसा करता है कि यदि मनुष्य प्रयास करे तो ये संसार जो है वो और अधिक अच्छा हो सकता है, ऐसे व्यक्ति को क्या कहते हैं साहब? तो ऐसे व्यक्ति को हम कहते हैं फिलैंथ्रोपिस्ट। क्या कहते हैं साहब? फिलैंथ्रोपिस्ट कहा जाता है ऐसे व्यक्ति को। और फिलैंथ्रोपिस्ट की अगर हम बात करें तो ऐसे व्यक्ति को हम हिंदी में कहते हैं जनहितैषी या परोपकारी। क्या कहते हैं साहब? जनहितैषी या परोपकारी कहा जाता है। और ये क्वेश्चन हमारा पीजीटी 2013 में पूछा गया है। Now the next one is man at the head of the monks is an abbey और मॉन्स्ट्री। एक ऐसा व्यक्ति जो कि किसी भी मठ का मुखिया हो और मॉन्क्स की तरह जीवन जीता हो, तो ऐसे व्यक्ति को क्या कहा जाता है साहब? तो ऐसे व्यक्ति को कहा जाता है एबॉट। क्या कहा जाता है साहब? एबॉट। और हिंदी में कहेंगे तो मठ प्रमुख। Now the next one is 34, A place where animals used for food are slaughtered, एक ऐसा स्थान जहां जानवरों को भोजन के लिए काटा जाता है, ऐसे स्थान को क्या कहते हैं साहब? तो ऐसे स्थान को कहते हैं एबेटॉयर। एबेटॉयर क्या कहते हैं साहब? अबेटॉयर ऐसे स्थान को कहते हैं जहां जानवरों को स्लॉटर्ड किया जाता है। स्लॉटर हाउस को अगर हम दूसरी बात हम कहें तो स्लॉटर हाउस, तो स्लॉटर हाउस को हम कहते हैं abattoir. Next, next one है thirty five, the act of renouncing the throne और डिग्निटी, यानी कि राजगद्दी का परित्याग कर देना, छोड़ देना, इस, इसको स्थिति को क्या कहते हैं? एब्डिकेशन। क्या कहते हैं? एब्डिकेशन, यानी कि राज्य त्याग। Now the next one is thirty six, animals which live in water, वे जानवर जो कि पानी में रहते हैं उनके लिए एक शब्द क्या आप यूज़ करेंगे? तो उनके लिए शब्द होता है एक्वेटिक, यानी कि जलीय। ठीक। Next thirty seven, period of life between childhood and maturity, यानी कि बचपने और मैच्योरिटी के बीच का जो समय होता है उसको हम क्या कहते हैं साहब? तो उसको हम कहते हैं एडोलेसेंस। क्या कहेंगे साहब? एडोलसेंस कहा जाता है, जिसको कि हम हिंदी में किशोरावस्था कहते हैं साहब। Now the next one is thirty eight, a list of items to be discussed at a meeting. कोई भी मीटिंग जब होती है तो हम एक लिस्ट बनाकर तैयार रखते हैं कि उस मीटिंग में हमें इन मुद्दों पर बात करनी है, तो उसको हम इंग्लिश में क्या कहेंगे साहब? तो एक वर्ड में, तो उसको हम एक वर्ड में कहेंगे एजेंडा। क्या कहते हैं? Agenda. Now the next one is, next one is आपका आता है thirty nine number, the art of changing baser metals into gold. वह कला जिससे कि बेसर मेटल्स यानी कि धातुओं को स्वर्ण में परिवर्तित कर दिया जाता है, ऐसी आ, कला को क्या कहते हैं साहब? तो ऐसी कला को हम कहते हैं एल्चेमी। क्या कहते हैं साहब? एल्चेमी कहते हैं, जिसमें art of changing baser metals into gold. और आज की वीडियो का लास्ट आपका है forty number, allowance paid by a husband to his wife on legal separation, यानी कि वह धनराशि जिसका, जिसको कि एक हस्बैंड अपनी वाइफ से एक लीगली तरीके से जब अलग होता है, उससे डाइवोर्स लेता है, तो उसको जो अलाउंस देता है उसको क्या कहा जाता है? तो साहब उसको कहा जाता है एलिमनी। क्या कहा जाता है? एलिमनी कहा जाता है। तो ये इस प्रकार से आपके फोर्टी क्वेश्चंस हैं जो, सॉरी फोर्टी वन वर्ड्स हैं जो कि पिछली परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं और आगामी परीक्षाओं में जिनके आने की पूर्ण संभावना है। तो ये मैंने आपको वीडियो दिया। I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर अवश्य करिए। और यदि अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel. Thanks for watching. Stay home, stay safe, good night, sweet dreams. जय हिंद, जय भारत।